मेरा नाम अंजलि है और आपका स्वागत है Anjali regular GK Class में। सबसे पहले आप लोगों को thank you कहना चाहती हूँ क्योंकि क्योंकि कल का जो क्लास देख के कुछ लोगों ने, ज़्यादा नहीं कुछ लोगों ने कमेंट बॉक्स में रिप्लाई भी दिए हैं, उसके लिए thank you so much. So यहाँ का भी आज का क्लास भी देख लेते हैं एंड क्लास स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन है, अपादान कारक का पर, प्रसंग है। तो ऑप्शन दिया गया आपका का, बी है से अलग होना, सी लिए और डी है में पर। सॉरी, तो यहाँ पे आपका आंसर है से अलग होना, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आपका है, कैंची किस भाषा का शब्द है? कैंची किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन आपका है अरबी, फारसी, तुर्की, पुर्तगाली। सॉरी फ्रेंड, तो यहाँ पे आपका आंसर है तुर्की, सी, ठीक है। कैंची का भाषा है तुर्की। सो, यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आधा तीतर आधा बटेर मुहावरे का सही अर्थ है? तो ऑप्शन यहाँ पे हम देख लेते हैं, आधी आधी चीज़ों को साथ रखना, बेमेल चीज़ों का सम्मिश्रण, ठीक है, और सी है सुमेल चीज़ों को बटोरना, डी में है आधी आधी चीज़ों को मिलाकर मिलाकर एक करना। तो यहाँ पे पूछा गया है आधा तीतर आधा बटेर, तो आधा तीतर आधा बटेर मतलब बेमेल चीज़ों का सम्मिश्रण करना, जो कि कोई भी चीज़ें होती है जो किसी से मेल नहीं खाती है, जैसे कोई भी चीज़ हो इसकी तरह नहीं दिखता है, तो वही है बेमेल चीज़ों को सम्मिश्रण करना, ठीक है, जोड़ जाड़ के। सो फ्रेंड यहाँ पे बाकी क्वेश्चन देखते हैं। आइए यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन है, अनुज शब्द की स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा? तो इसमें ऑप्शन है इक, आ, बड़ी, ये। तो इसमें देखिए अनुज, अनुज आ से आ रहा है ना, आ, तो इसका आंसर है आ, ठीक है, इसका ये आंसर है, ठीक है, बी। सो यहाँ पे इंद्रियों को वश में रखने वाला, इंद्रियों को वश में रखने वा, रखने वाला का एक शब्द क्या होगा? तो इसमें ऑप्शन देख लेते हैं, इंद्रजीत, इंद, इंद्रजीत, इंद्रिय, इंद्रिय जीत, सॉरी फिर से एक बार देखते थे, इंद्रजीत, इंद्रिय जीत, और फिर इसमें तीसरा है इंद्रियातीत है, फिर इसमें चौथा इंद्रदेव है। सो इसमें लिखा क्या है, इंद्रियों को वश में रखने वाला, तो एक पुरुष है तो उसमें ना, तो इंद्रियों को वश में रखने वाला, सॉरी, तो इंद्रिय, इंद्रिय जीत होगा, ठीक है ना। इंद्रियों को वश में रखने वाला मतलब कोई व्यक्ति है, कोई पुरुष है जो आ, इसको वश में रखिए इंद्रियों को, जो इंद्रजीत होते हैं ना, इंद्रियाँ, इंद्रियों को वश में रखते हैं, इंद्रजीत, ये सही है, ठीक है। अरे यार ठीक से टिक भी नहीं रख पा रहा। हाँ, तो यहाँ पे हम छठवां क्वेश्चन देख लेते हैं। गायक शब्द एक सही संधि विच्छेद पर सही का निशान लगाए, ठीक है। तो गायक का है ऑप्शन देख लेते हैं, गा प्लस आयक, ठीक, गा प्लस आयक, और बी है गै प्लस यक है, ठीक है, और सी है गा प्लस यक, गै प्लस यक, गा प्लस यक, ठीक है, और चौथा है गै प्लस अक, गै प्लस अक। तो इसमें आपका जो भी आंसर, इसमें से आंसर आपका होगा ये अक, गै प्लस अक, गायक, गायक। तो देखो गा, गा प्लस आ, तो आया ना आपका गायक, तो हो गया ना गा प्लस इसका गा, गै प्लस यक, ठीक है, ठीक। सो यहाँ पे, यहाँ पे हुआ आपका सातवां क्वेश्चन आपका देख ली, देख लेते हैं सातवां क्वेश्चन को। पाठशाला शब्द है, पाठशाला आपका शब्द है रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ और विदेशी, ये विदेशी है, मिट गया, ठीक है। तो इसमें आपका पाठशाला, पाठशाला जैसे मैं अभी आप लोगों को दे रही हूँ क्लास, यही है पाठशाला, तो ये यौगिक, ठीक है, इसका ये आंसर होगा। पहले ज़माने में ऐसे स्कूल में ब्लैक बोर्ड और मार्कर या चौक, ये डस्टर वगैरह नहीं रहते थे, पहले यही से ही पाठशाला एक बड़ा सा पेड़ के नीचे लगा के बोर्ड वगैरह और उन्हीं बच्चों को इकट्ठा करके पढ़ाते थे। लेकिन फिर धीरे धीरे जैसे डेवलप होता गया वैसे ही हर चीज़ बदलता गया। तो अभी तो और डेवलप होने वाला है, I hope अच्छा ही रहेगा। सो, यहाँ पे आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से निश्चयवाचक सर्वनाम है, निम्न निम्नलिखित में से निश्चयवाचक सर्वनाम है, तो इसका सर्वनाम पूछ रहा है। ऑप्शन है आपका कहाँ, कोई, यहाँ, आप। तो आपका सर्वनाम पूछा, निश्चयवाचक सर्वनाम, जैसे कोई होता है वाक्य होता है यहाँ आ, यहाँ वो जा रहा है, यहाँ वो जा रहा है, तो इसका सर्वनाम आएगा यहाँ, ठीक है। ये इसका निश्चयवाचक है, वो वहाँ पे निश्चयवाचक लग जाएगा, तो यहाँ पे ये सर्वनाम यहाँ है, ठीक है। सो बाकी ये क्लास क्वेश्चन ये क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे है आपका आ, हिंदी के प्रमुख ललित निबंधकार हैं, तो ऑप्शन इसमें आपका दिया गया है, देख लेते हैं। रामधारी सिंह दिनकर, हरि हरिशंकर पर, परसाई, और सी है रामचंद्र शुक्ल, चौथा आपका हजारी प्रसाद त्रिवेदी त्रिवेदी, ठीक है। तो इसमें आपका हिंदी के प्रमुख ललित निबंधकार आपके हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये सही है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे दसवां क्वेश्चन आपका है, मन में उत्पन्न होने वाले अस्थिर मनोविकारों को, मन में उत्पन्न होने वाले अस्थिर मनोविकारों को क्या कहते हैं? तो इसमें आपका ऑप्शन दिया गया है संचारी भाव, विभाव, आलंबन और अनुभाव। तो इसमें आ, आपका जो है आंसर है संचारी भाव, ये आपका सही है, ठीक है, संचारी भाव। बाकी फ्रेंड आज मैं आप लोगों को होमवर्क देना चाहती हूँ और ये होमवर्क यहाँ पे देख लेते, ये भी होमवर्क है क्या। सो, यहाँ पे लिखा है रात में विचरने कर विचरण करने वाला, रात में विचरण करने वाला, इसका आंसर क्या है? जिन जिनको आता है इसका आंसर वो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, ठीक है। सो फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा क्योंकि इतनी सारी मेहनत किए जाते हैं तो आप लोगों के लिए, और अगर लाइक करेंगे तो मैं एक मोटिवेट होंगी। आप लोग सपोर्ट करिए प्लीज़, और सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर भी कर दीजिए जिससे और भी नए लोगों को भी फ़ायदा होगा, जुड़ेंगे और इस क्लास को अटेंड भी करेंगे, चैनल को भी सपोर्ट मिलेगा। सो बेल आइकन भी, भी दबाना ना भूलें जिससे नोटिफिकेशन आप लोगों के पास फर्स्ट मिल जाएगी हमारी वीडियो की। So bye bye, take care, जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much class में बने रहने के लिए।